हर कोई चाहता है कि बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल टेस्टी और मज़ेदार नाश्ता बन के तैयार हो जाए, जो आपको और आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आए और जो आप अपने बच्चों को इजीली बना के कभी भी तुरंत टिफ़िन में भी दे सकते हैं और घर पे भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो आज हम बनाएँगे कॉर्न चीज़ bread. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है दो कॉर्न। सबसे पहले इसको कुकर में डाल के हम इसको अच्छी तरीके से बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद हम इसको अच्छे से एक बाउल में निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। देखिए, एक बार इसको प्रेस करेंगे तो ये निकल जाएगा। तो यहाँ मैंने कॉर्न को एक बाउल में निकाल लिया है। इसको जो रेशे थे उसको भी हमने निकाल दिया है। तो यहाँ पे मैंने ये स्लाइस वाले क्यूब्स वाले चीज़ ले लिए हैं। इसको एक कटोरी मैंने डाल दिया है कॉर्न में। इसके बाद मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, उसको भी डाल दिया है। आप और वेजेस इसमें डाल सकते हैं, जैसे प्याज भी डाल सकते हैं और गाजर भी। और एक चम्मच मैंने डाल दिया यहाँ पे लाल मिर्च, एक चम्मच काला नमक। अब हम इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिलिंग जो है बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही अमेजिंग लगती है। खाने में तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। तो हम इस तरीके से इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और हमारा फिलिंग बनके रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने लिया है bread. bread के जो साइड्स हैं उसको हम बिल्कुल अच्छी तरीके से इस तरीके से काट लेंगे, उसको हम बाद में यूज़ करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने सारे bread का जो साइड्स है उसको कट कर लिया है। सारे bread को इसी तरीके से हम तीन चार bread एक साथ रख के इसके साइड्स को बिल्कुल अच्छे से कट कर लेंगे। अब हमने लिया है यहाँ पे एक प्लेट में पानी और bread को डाल के इसके पानी को जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से प्रेस करके निकाल लेंगे। और इस तरीके से हमने यहाँ पे फिलिंग जो है डाल दिया है और इसको हम बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से धीरे धीरे इसको प्रेस करके अच्छी तरीके से इसको किसी भी शेप में बना सकते हैं, सर्कल शेप में बना सकते हैं या फिर ओवल शेप में, आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। हमारे हाथ में इस तरीके से उसको हम करते रहेंगे ताकि ये फटे नहीं और बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से इसको बनाना है। देखिए, पहले तो bread को ले लेंगे, फिर उसके बाद पानी में डिप कर लेंगे। डिप करने के बाद इसको अच्छी तरीके से प्रेस करके जो पानी है उसको हम बिल्कुल अच्छे से निकाल देंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से किया गया है। तो बहुत ही आसानी से ये फिलिंग हम डाल देंगे इसमें। और इसको फिर से सॉफ्ट हैंड से हमने इसको यहाँ पे ऐसे प्रेस कर दिया है।
तो हमारा गोल गोल जो कॉर्न चीज़ bread है, वो अच्छी तरीके से बन के तैयार हो चुका है। इस तरीके से मैंने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। अब जो हमारे bread के कॉर्नर्स बचे थे, उसको हम bread क्रम्स बना लेंगे। तो सबको डाल के हमने एक जार में इसको अच्छी तरीके से बिल्कुल ग्राइंड कर लिया है। इसको ग्राइंड करने के बाद हम एक बाउल में इसको एक कटोरी में डाल लेंगे। फिर हमने जो कॉर्न चीज़ bread बनाया है, उसको डाल के बिल्कुल एक जो bread क्रम्स है, उसके ऊपर से हम एक लेयर की तरह इसको अच्छे से कर लेंगे। क्योंकि ये इसमें पानी से लगा हुआ होता है तो हमें किसी में डिप करने की ज़रूरत नहीं है, मैदा या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल आसानी से अच्छी तरीके से चिपक जाएगा इसमें। और आप चाहें तो हाथ से इसको थोड़ा सा बिल्कुल प्रेस कर लें तो जो bread क्रम्स है वो फ्राई करते टाइम निकलेंगे नहीं। देखिए इस तरीके से हम एक बार हैंड से इसको गोल गोल प्रेस कर लेंगे, आप देख सकते हैं। तो तेल हमने यहाँ पे डाल के इसको गर्म कर लेंगे, तब तक आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारे बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम एक एक डाल के इसको बिल्कुल अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। एक एक हमने इसको सॉफ्ट हैंड से डाल दिया है। ये ऊपर से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होता है और अंदर से बहुत ही क्रीमी, चीज़ी और टेस्टी बन के तैयार हो जाता है। हम इसको सॉफ्ट हैंड से धीरे धीरे पलट पलट के इसको फ्राई करेंगे, नहीं तो ये फट जाता है। तो इस तरीके से किसी भी चीज़ से हम बिल्कुल इसको सॉफ्ट हैंड से पलटते रहेंगे। जब ये पक जाएगा अच्छी तरीके से तो ये बहुत ही अमेजिंग कलर दिखेगा इसका। देखिए, इस तरीके से मैंने इसको धीरे धीरे बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हैंड से इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है। जब ये थोड़ी देर बाद फ्राई हो जाएगा मीडियम फ्लेम में तो इसको हम एक बार हाई फ्लेम में रख के इसको हम अच्छे से पका लेंगे तो ये बहुत ही कुरकुरा बन के तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। ये बीच बीच में कभी फट भी जाता है, इसलिए हम इसको बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा बन के तैयार हो चुका है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आप मेरे सारे वीडियो देख सकें। अमेजिंग सा चीज़ कॉर्न bread रेडी हो चुका है, बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। इस वीडियो को देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।